नमस्कार, मैं प्रियंका सिंह, आपका स्वागत है चुलबुली किचन में। आप लोग के लिए लेके आए हैं aloo snacks. चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने 10-12 आलू लिया है। आलू का छिलका निकाल के और ऐसे पीस में कट कर लिया है। इसको बॉयल कर लेना है। हमने आलू बॉयल कर लिया है और इसमें क्या करेंगे, कॉर्नफ्लावर डालेंगे। दो चम्मच हमने कॉर्नफ्लावर डाला है। ग्राम में बोले तो आलू हमारा 500 ग्राम है। एक चम्मच भर के हम चाट मसाला डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक हाफ चम्मच से कम है। आलू में कॉर्नफ्लावर, चाट मसाला और नमक अच्छी तरह से मिक्स करना है और मिक्स करके एक डो तैयार करना है। ऐसे देखिए हमारा डो कितना बढ़िया आलू का बन के रेडी हो गया है स्नैक्स के लिए। आलू का डो थाली में भी बिल्कुल नहीं चिपक रहा है, ये रेडी हो गया। हाथ में क्या करेंगे, थोड़ा पानी लगा लेंगे। पानी लगा के इसमें से एक बड़ा लोइया लेना है। एक थाली लेंगे और थाली को क्या करेंगे, नीचे ऐसे पलट लेना है। पलट के उस पर आटा हल्का सा थाली पे लगा के और रोल करना है जो हमने लोइया लिया था। जो एक्स्ट्रा जो हमारा रोल है वो थाली के बाहर जा रहा है, उसको ऐसे हाथ से अंदर कर लेना है और चाकू से इसको पीस से पीस में ऐसे कट करना है। एक पीस उसमें से उठाएँगे और ऐसे चम्मच से इस पर डिज़ाइन डालेंगे और सारा स्नैक्स देखिए हमारा बन के रेडी हो गया है। केवल फ्राई करना है। चलिए फ्राई करने चलते हैं। ऑयल गर्म हो जाएगा तो ऐसे एक एक स्नैक्स इसमें डालते जाएँगे। स्नैक्स को ना लाइट ब्राउन करना है और ना डार्क ब्राउन करना है। इसको ऑरेंज कलर इतना परफेक्ट कलर आता है और देखिए ये ऑरेंज कलर कितना परफेक्ट आया है और कितना देखने में भी सुंदर लग रहा है और ये सारा स्नैक्स हमारा बन के रेडी हो गया है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और स्नैक्स देखिए कितना बढ़िया देखने में लग रहा है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे अलग रेसिपी के साथ।